हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज की हमारी ये वीडियो washing machine repairing Course की उन्नीसवें दिन की वीडियो है और आज के दिन हम ये सीखने वाले हैं कि एक सेमी ऑटोमेटिक washing machine में तीन तार वाले वॉश टाइमर के साथ कनेक्शन कैसे किया जाता है। पूरा कनेक्शन हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। यहीं से हम लोगों का washing machine का कनेक्शन स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पर जो भी कुछ सेमी ऑटोमेटिक washing machine के तीन तार वाले वॉश टाइमर में कनेक्शन में लगने वाले जो भी पार्ट्स हैं वे सब कुछ यहाँ पर हमने बना दिया है। यह washing machine का सबसे साधारण कनेक्शन होता है। इसके बाद धीरे-धीरे कनेक्शन टफ होते जाएंगे और कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप वॉश टाइमर के बारे में, इसके बारे में, सेफ्टी स्विच के बारे में, सबके बारे में एक एक करके जो मैंने वीडियो बनाया है वे सब वीडियो देख करके यहाँ तक आए हुए हैं, तो आपको किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर लिखा गया है तीन तार वाले वॉश टाइमर के साथ सेमी ऑटोमेटिक washing machine का कनेक्शन डायग्राम, सिंगल नॉब। ये जो तीन तार वाला वॉश टाइमर होता है सिंगल नॉब का ही होता है, ये पहले भी आप लोगों को बताया जा चुका है। और ये इस वॉश टाइमर से तीन तार नीचे के तरफ आए रहते हैं। अब यदि तारों की संख्या देखी जाए कि जिस जगह पर सबको कनेक्ट करना है, आपस में जोड़ना है, वहां पर कितने तार कुल हो जा रहे हैं, क्योंकि ये जो होते हैं वॉश टाइमर, सेफ्टी स्विच और स्पिन टाइमर, ये सब जो रहेंगे पैनल बोर्ड पर रहेंगे। मतलब जो आपका washing machine है उसके फ्रंट के ऊपर जो स्विच होते हैं वहां तक ये ऊपर के तरफ रहेंगे, उसके द्वारा नीचे के तरफ कितने तार आ जाते हैं और सभी तारों की संख्या कुल कितनी हो जाती है, तो यहाँ पर यदि गिनती किया जाएगा तो सब कुछ समझ में आ जाएगा। मेन लीड को यदि हमने यहाँ अभी बनाया नहीं है, लेकिन मेन लीड से देखा जाए तो टोटल तीन तार आते हैं। एक ग्रीन होता है जो कि अर्थ के लिए होता है, जिसका कोई विशेष महत्व तो अभी फ़िलहाल इसको चलाने में तो नहीं होता है। यदि आपके घर में अर्थिंग का कनेक्शन किया गया होता है तो उस ग्रीन तार का बहुत बड़ा महत्व होता है, नहीं तो उस तार का कनेक्शन इसमें करें चाहे ना करें कोई मतलब नहीं है। ग्रीन वायर मतलब अर्थ का वायर मोटर के बॉडी से कनेक्ट होता है, वो हो गया मेन लीड का एक तार। और एक होता है फेज और एक होता है न्यूट्रल, मतलब तीन तार हमारे मेन लीड से हो गए, तीन और ये तीन कितना हो गया छः, और छः तीन नौ, नौ तीन बारह, और बारह चार मतलब कैपेसिटर के चार वायर, बारह चार सोलह, और 16 चार मतलब दो सेफ्टी स्विच के और दो स्पिन टाइमर के, टोटल कितने हो गए? 20 तार हो गए। तो इन 20 तारों को आपस में जोड़ना होता है, वहीं पर तारों का जाल समझ में आता है। लेकिन एक भी तार ध्यान से देखा जाए और समझा जाए तो एक भी तार इसमें कोई एक्स्ट्रा नहीं है। 20 वायर है, सबको आपस में जोड़ना है, लेकिन एक भी तार एक्स्ट्रा नहीं है। यदि आपको यहाँ से शुरुआत करना हो तो इसके बारे में आपको पूरा तरह से जानकारी होना चाहिए। तीन तार वाला वॉश टाइमर है, उसके बाद सेफ्टी स्विच के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, स्पिन टाइमर के बारे में जानकारी होना चाहिए, और ये जो कैपेसिटर है इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, और दोनों मोटरों के बारे में पता होना चाहिए। इसके अंदर तार जो निकले उनको कैसे पहचाना जाएगा, क्योंकि हम इसमें पहचानने की विधि को नहीं बताएंगे। इसमें सिर्फ हम एक दूसरे के साथ कनेक्शन करने वाले हैं, एक दूसरे के साथ तारों को जोड़ने वाले हैं। तो चलिए हम इस वीडियो में कनेक्शन करना प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें फेज वायर का इस्तेमाल करेंगे। मेन लीड हम इधर से लेकर के आ रहे हैं, जिसमें एक फेज वायर होगा, जिसको हम लाल तार से प्रदर्शित कर रहे हैं। ये यल का मतलब लाइन है, ठीक है, लाइन का मतलब फेज है। अब इसी फेज सप्लाई में आपका ये वाला वायर जो कि वॉश टाइमर होता है, तीन तार वाले में आपको पहले बताया जा चुका होगा, एक तार से ये सप्लाई अंदर जाती है और दो तारों से वह सप्लाई बारी-बारी से बाहर के तरफ निकलती है। तो ये दोनों तार अभी कहाँ जोड़े जाएंगे उसको अभी वहीं पर छोड़ दिया जाए। इस फेज तार को और किस जगह पर हम ले जा करके डायरेक्ट जोड़ सकते हैं उसको ध्यान दीजिएगा। ये वायर अभी आगे जाएगा, वह आगे जा करके थोड़ा सा हम इसको ऊपर कर देते हैं, क्योंकि ये डायग्राम है तो डायग्राम में तारों को अपने हिसाब से हम ले करके जाएंगे और इसको पहुंचाना है सेफ्टी स्विच के अंदर। सेफ्टी स्विच में दो गो तार दोनों नीचे की तरफ आए रहेंगे, इन दोनों में से किसी एक में हम सप्लाई जोड़ देंगे। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो मेन लीड से फेज आ रहा है वो कहाँ पर पहुँच गया, एक तो वॉश टाइमर के अंदर पहुँच गया, जो कि वहाँ से वॉश टाइमर से नीचे के तरफ आएगा इन दोनों तारों के माध्यम से। अभी जो है, अभी हमने इसको सेफ्टी स्विच के एक पॉइंट पर पहुंचा दिया है और जैसे ही हम सेफ्टी स्विच के ढक्कन को खोलते हैं तो ये दोनों तार अलग होते हैं, लेकिन ढक्कन जब बंद किया जाता है, स्पिन टब के टॉप का ढक्कन जो होता है, मतलब जिधर कपड़े सुखाए जाते हैं उधर वाला ढक्कन जब बंद किया जाता है तो ये दोनों तार आपस में सट जाते हैं। मतलब यहाँ से जो सप्लाई ऊपर जा रही है वही सप्लाई इससे रिटर्न होकर के नीचे आ जाएगी। अब इसको हम क्या करते हैं, ले जा कर के स्पिन टाइमर के एक वायर से जोड़ देते हैं।
ये क्लियर? यहाँ से जब ढक्कन बंद होगा तभी ये सप्लाई कहाँ जाएगा, वो स्पिन टाइमर में जाएगा। स्पिन टाइमर को हम बहुत कर सकते हैं तो पाँच मिनट के लिए ऑन किया जा सकता है। पाँच मिनट के लिए ऑन करने का मतलब इससे जो सप्लाई इधर के तरफ जा रही है कब जाएगी, जब ये ढक्कन बंद होगा तब वह सप्लाई इससे पाँच मिनट के लिए लगातार निकलेगी, मतलब ये वाली लाइन से निकलेगी। अभी हम फेज सप्लाई को यहाँ तक पहुँचा करके छोड़ देते हैं। अब उसके बाद थोड़ा कैपेसिटर का कनेक्शन इन दोनों से कर लेते हैं। कैपेसिटर में तारों को किस तरीके से पहचाना जाए इस पर हमने बेहतर वीडियो बनाया है। आप यदि वीडियो को डायरेक्ट यहाँ कनेक्शन में देख रहे हैं और आपको कुछ न समझ में आ रहा हो तो पहले हमारे इस कोर्स के वीडियो को क्रम वाइज देखते हुए यहाँ पर आएंगे, तब आपको पूरी बातें समझ में आ जाएगी। यदि आपको ये वीडियो समझ में आ रहा है तो पूरी तरह से इसको ध्यान से देखिएगा, कोई दिक्कत कहीं से नहीं आने वाला है। अब देखिए कैपेसिटर का जो 10 एम एफ डी वाला पावर होता है, जो 10 एम एफ डी का कैपेसिटर होता है, इसमें दो कैपेसिटर है, 10 प्लस 5, तो 10 एम एफ डी वाला कैपेसिटर जो आएगा वो डब्ल्यू एम के लिए आएगा, मतलब वाश मोटर के लिए आएगा। 5 एम एफ डी वाला जो कैपेसिटर है एस एम के लिए आएगा, मतलब स्पिन मोटर के लिए आएगा। तो इसको जो कैपेसिटर का वायर होता है उसको कहाँ जोड़ा जाता है, ध्यान दीजिएगा, कभी भी मोटर के रनिंग और स्टार्टिंग पर ही हम इसको क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो रनिंग के तार को हम यहाँ पर जोड़ देंगे और स्टार्टिंग के तार को भी इस कैपेसिटर से जोड़ दिया जाएगा। क्लियर कंफर्म हो गया, आपको समझ में आ गया। कैपेसिटर कभी भी जोड़ा जाएगा मोटर के रनिंग और स्टार्टिंग से जोड़ा जाएगा। अब ये कहिएगा कि हमको कैसे पता चलेगा कि रनिंग कौन सा है कौन सा स्टार्टिंग है, तो इस पर मैंने वीडियो बनाया है, प्रैक्टिकल करके दिखाया है। इस वीडियो को जरूर जा करके देखिएगा, इससे पीछे के क्रम वाइज वीडियो को देखिए, वहाँ पर आपको कहीं ना कहीं ज़रूर इस सेमी ऑटोमेटिक washing machine के मोटर से संबंधित वीडियो मिलेगी। उस वीडियो को देखिएगा, वीडियो में इस मोटर के अंदर से बाहर तक की सारी चीज़ों को बताया है हमने, और वो चीज़ आपको समझ में भी आएगा। अब ये कैपेसिटर हमने डब्ल्यू एम से जोड़ दिया, मतलब वाश मोटर से जोड़ दिया। इस कैपेसिटर को भी हम क्या करते हैं, इधर इस मोटर के स्टार्टिंग और रनिंग से जोड़ देंगे। इसके स्टार्टिंग से एक तार को जोड़ा जाएगा, कोई भी एक तार स्टार्टिंग से जोड़ा जा सकता है और कोई भी एक तार को हम रनिंग से जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं से कोई समस्या नहीं आएगी। आप ये सोच रहे होंगे कि ऊपर वाले को ही रनिंग से जोड़ा जाए और नीचे वाले को ही स्टार्टिंग से जोड़ा जाए, तो ऐसा नहीं है। इस तार को ऊपर भी जोड़ सकते हैं, कैपेसिटर के तारों को बदला जा सकता है रनिंग और स्टार्टिंग के ऊपर।
अब जो है हम क्या करते हैं, इधर से इस स्विच से जो फेज सप्लाई रिटर्न होगी, जो ये तो अंदर गई, रिटर्न जो होगी उसको हम आर और यस पर देंगे ताकि इस मोटर को उल्टा और सीधा चलाया जा सके। एक बार यह जो सप्लाई अंदर जा रही है, एक बार इस तार से निकलेगी और एक बार इस तार से निकलेगी। तो इनको हम ले जाते हैं और अंदर जो है मोटर के, जो वाश मोटर है उसके स्टार्टिंग और रनिंग पॉइंट से जोड़ देते हैं। यहाँ से हमने दोनों को क्रॉस करके नीचे के तरफ कर दिया। ये वाले निशान का मतलब यह है कि इधर की जो सप्लाई जा रही है वो अलग होगी और इधर जो नीचे के तरफ आ रही है सप्लाई वो अलग होगी। तो यहाँ से हम इसको इधर के तरफ लाएंगे, इन दोनों को इधर लेकर चले आइए और इसको हम किसी एक को रनिंग पर और किसी एक को इस स्टार्टिंग वाले वायर पर जोड़ देंगे। ये बात क्लियर हो गया। इससे होगा क्या कि इस मोटर के एक बार रनिंग पर सप्लाई मिलेगी, ये फेज वाला सप्लाई जो है यह स्विच एक बार इस मोटर के रनिंग पर भेजेगा और एक बार जो है कि इसके स्टार्टिंग पर भेजेगा। ध्यान से समझिएगा, बातें बिल्कुल साफ-साफ समझ में आएगी, कहीं से कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। तो इस मोटर में हमने फेज सप्लाई को पहुंचा दिया है और ये आसानी से आपको समझ में भी आ गया होगा। उसके बाद हम स्पिन टाइमर के तरफ चलते हैं और स्पिन टाइमर से जो रिटर्न हो रहा है फेज, उस फेज को हम कहाँ जोड़ेंगे, तो स्पिन मोटर के रनिंग वाले वाइंडिंग पर जोड़ दिया जाएगा। रनिंग वाला जो वायर होगा उसी पर जोड़ देंगे। अब फिर से आप लोगों का ये सवाल नहीं होना चाहिए कि मोटर में हमको रनिंग कैसे पता चलेगा, क्योंकि इस पर हमने वीडियो पहले बना चुका है। उस वीडियो को पहले आप देखिए, पीछे जाइए, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में washing machine Course से संबंधित पूरे Playlist का लिस्ट, जो भी वीडियो है वो सब आपको वहाँ पर मिल जाएगा। जीरो से लेकर के अब तक जो भी वीडियो बन चुका है सब वीडियो आपको वहां पर मिलेगा और वहां पर जा करके आप मोटर से संबंधित वीडियो को देख लीजिएगा। यदि आपको समस्या रनिंग, स्टार्टिंग और कॉमन को ढूंढने में आ रही है या फिर इस कैपेसिटर में 5 एम एफ डी या 10 एम एफ डी ढूंढने में दिक्कत आ रही है तो वो सब कुछ आपको पता चल जाएगा। वॉश टाइमर से संबंधित हमने अलग वीडियो बनाया है, सेफ्टी स्विच और स्पिन टाइमर के लिए अलग वीडियो है, तो सब कुछ आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। एक एक वीडियो हमने देख बता करके तब हम यहाँ तक आप लोगों को लेकर के आए हैं।
अब जो है आपको एक और बात ध्यान देना है, फेज सप्लाई को तो हमने मोटर तक पहुंचा दिया, कैपेसिटर को भी मोटर से जोड़ दिया। अब बारी आती है न्यूट्रल सप्लाई की, जो कि हम कहां पर देंगे, केवल जो कार्य करने वाले भाग हैं उन्हीं के ऊपर दिया जाएगा। तो जो मुख्य कार्य करने वाले भाग हैं, एक तो वॉश मोटर और दूसरा स्पिन मोटर, इसी के पास हमारा न्यूट्रल आएगा और वो भी डायरेक्ट दिया जाएगा। कहाँ कहाँ पर, तो इसके कॉमन को हम क्या करते हैं, डायरेक्ट इधर लेकर आएंगे और इस वाले मोटर के कॉमन से जोड़ दिया जाएगा। क्लियर? ये दोनों का कॉमन आपस में जुड़ेगा और इसी जोड़ के ऊपर हम क्या करेंगे, अपना न्यूट्रल सप्लाई जो मेन फेज सप्लाई में से आता है, मेन फेज मेन लीड से आता है, मेन फेज से नहीं, मेन लीड से जो आता है उसी के साथ हम इसको कनेक्ट करा देंगे। तो मेन लीड का न्यूट्रल आपको पता चल गया कि सिर्फ मोटर के कॉमन पर ही जोड़ा जाएगा। फेज जो है यहाँ से स्विच में जाएगा, स्विच से निकलेगा दो तारों से, यहाँ रनिंग स्टार्टिंग पर जाएगा। यही फेज सीधे इस तरह सेफ्टी स्विच के अंदर गया, सेफ्टी स्विच से निकल करके हमारे स्पिन टाइमर में गया, स्पिन टाइमर से निकल के फिर इधर के तरफ रनिंग पर आया। जो कैपेसिटर के तार होंगे, दो तार इसके लिए होगा और दो तार इसके लिए होगा, इसका पहचान आपको भली भांति पता होगा। तो इसके पाँच एम एफ डी वाले पावर को हम स्पिन मोटर के साथ, दस एम एफ डी वाले पावर को हम इसके डब्ल्यू एम के साथ, मतलब वॉश मोटर के साथ जोड़ेंगे। और वॉश मोटर में रनिंग और स्टार्टिंग पर भी पर ही जोड़ा जाएगा और इधर भी रनिंग और स्टार्टिंग पर ही जोड़ा जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जो साधारण सा कनेक्शन है washing machine का, सबसे साधारण कनेक्शन यही है। यदि ये, ये नहीं समझ में आया तो आगे आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आएगा। यदि यहाँ पर आपको कोई दिक्कत हो रही है तो यहीं से आप अपना सवाल जारी रखिएगा, पूछते रहिएगा। यदि आपको ये सारी चीज़ें पहचानने में प्रॉब्लम आ रही है तो मैं बार-बार बता रहा हूँ कि इन सभी के लिए जो भी पार्ट्स यहाँ पर मैंने बनाया है, इन सभी के लिए अलग से एक-एक वीडियो बनी हुई है। उस वीडियो को देखते हुए यदि आप यहाँ तक पहुँच पाएंगे तब जा कर के आपको इन सभी चीज़ों में से कोई दिक्कत नहीं आएगा और हो सकता है कि आप अपने से भी ये कनेक्शन कंप्लीट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स कि आज की हमारी ये वीडियो आप तक आपको समझ में आई होगी और रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि हमारी इस वीडियो को नए लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।